Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. तो आज की वीडियो में मैं आपको वट सावित्री व्रत की पूजन सामग्री दिखाने वाली हूँ। कई जगह पर ये व्रत ज्येष्ठ अमावस्या को करा जाता है और कई जगह ज्येष्ठ पूर्णिमा को करा जाता है। इसे बड़मावस भी बोलते हैं और वट पूर्णिमा भी बोलते हैं। तो इसी की पूजा सामग्री आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ। तो अगर आप बड़ के पेड़ पर जा रहे हैं तो डायरेक्ट आप पेड़ पर जाकर पूजा करें, और अगर आप घर पर ही पूजा कर रहे हैं तो आप बड़ मावस से एक दिन पहले ऐसी टहनी लाकर रख सकते हैं। ये देखिए, ऐसी टहनी लाकर इसे आप पानी में रख दें बाल्टी में, और ये टहनी लग भी जाती है, बाद में ये पेड़ की तरह बढ़ भी जाती है जब ये अंकुरित हो जाती है यहाँ से। तो आप एक दिन पहले बड़ मावस के दिन या फिर वट पूर्णिमा के दिन नहीं टहनी तोड़नी होती है, उसे एक दिन पहले आप तोड़कर लाकर रख लें। तो एक टहनी आपको लेनी है, ऐसी टहनी लें कि उसमें मिनिमम पाँच छः पाँच सात पत्ते तो हो ही, ज़्यादा हो तो और भी अच्छी बात है। इसके बाद बाकी क्या पूजन की सामग्री चाहिए होती है वो देख लेते हैं। सबसे पहले हमें एक जल का लोटा चाहिए जिससे हम बड़ का वृक्ष सींचेंगे। इसके बाद हमें रोली, चावल, हल्दी, कुमकुम ये सब चाहिए। हमारे यहाँ मूंग चावल भी चढ़ाए जाते हैं तो हम मूंग चावल लेते हैं, वरना आप सिर्फ चावल भी ले सकते हैं। इसके बाद मोली लेंगे भगवान को अर्पित करने के लिए, और कच्चे सूत का इस पूजा में बहुत महत्व होता है तो कच्चा सूत हमें ज़रूर से लेना है। इसी के साथ साथ अंकुरित चने, कई लोगों के यहाँ छोले लिए जाते हैं पर हमारे यहाँ ये भीगे हुए भिजाए चने लिए जाते हैं। इन्हीं से पूजा भी होती है, ये चढ़ाए भी जाते हैं और बायना भी इन्हीं से निकाला जाता है। अगर ये अंकुरित ना हो तो भी चलेंगे, बस भीगे हुए होने चाहिए। भीगे हुए चनों का महत्व होता है। आप एक दिन एक रात पहले भी भिगो सकते हैं, अगर आप दो तीन दिन पहले भिगोएंगे तो ये अच्छे से अंकुरित भी हो जाएंगे। तो हमें भीगे हुए चने चाहिए। इसके बाद हम दीपक लेंगे, कपूर भी ले सकते हैं। अगर कपूर आप किसी वजह से नहीं ले पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, अगर लॉकडाउन की वजह से अवेलेबल नहीं है, वरना कपूर लें और एक दीपक लें। इसके बाद हम धूप बत्ती या फिर अगरबत्ती लेंगे। प्रसाद चढ़ाने के लिए गुड़ लेंगे। इसी के साथ साथ कुछ दक्षिणा लेंगे, आप अपनी इच्छा अनुसार दक्षिणा ले सकते हैं। माचिस लेंगे दीपक चासने के लिए। और आज के दिन आम चढ़ाने का विशेष महत्व होता है क्योंकि आम ऋतुफल भी होता है और इस मौसम में आम मिलता ही रहता है, और बड़ मावस के दिन या वट पूर्णिमा के दिन आम ज़रूर से चढ़ाया जाता है। आप आम ले लें और उसके साथ कोई और फल भी आप ले सकते हैं। इसके बाद पूजा में चढ़ाने के लिए कुछ फूल लेंगे। अगर लॉकडाउन की वजह से फूल नहीं मिल पा रहे हो तो आप बिना फूलों के भी पूजा कर सकते हैं, पर फूल मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद हम सावित्री माता को अर्पित कर अर्पण चढ़ाने के लिए एक लाल कपड़ा लेंगे, आप लाल चुंदड़ी भी ले सकते हैं। और इसी के साथ साथ हम श्रृंगार की सामग्री लेंगे। सोलह श्रृंगार का सामान मैंने लिया है। अगर आप इतना सामान नहीं ले सकते हैं तो आप बस एक चूड़ी, बिंदी, सिंदूर, मेहंदी ये सामान ले सकते हैं। बिछुए भी आप लें तो ये सारा स... और चूड़ियाँ भी, ये कुछ इंपॉर्टेंट सामान है, पाँच सात सामान। अगर आप सोलह श्रृंगार नहीं ले सकते तो सिर्फ आप वो पाँच सात सामान भी ले सकते हैं। इसी के साथ साथ जिसमें हम ये वट की टहनी लगाएंगे, हमें ये वट की टहनी लगाने के लिए एक मिट्टी से भरा हुआ गमला चाहिए। आप चाहें तो खुली ज़मीन पर भी लगा सकते हैं या फिर आप गमले में लगा लें। और सावित्री जी और सत्यवान जी बनाने के लिए थोड़ी सी गमले की मिट्टी चाहिए। और इसी के अलावा प्रसाद में चढ़ाने के लिए कई जगह पर हलवा पूड़ी लिया जाता है, जैसे हमारे यहाँ हलवा पूड़ी लेते हैं। कई जगह पर जो बरगद बनाए जाते हैं आटे से वो लिए जाते हैं। कई लोगों के यहाँ पुए लिए जाते हैं जो गुलगुले जिन्हें बोला जाता है, और कई लोगों के यहाँ पूरन पोली ली जाती है। तो आपके यहाँ जो ली जाती हो आप वो प्रसाद ले सकते हैं। तो उन्हीं पर बायना भी निकालेंगे हम वो, और वही हम प्रसाद के रूप में चढ़ाएंगे भी। अगर किसी कारण से कुछ नहीं भी बनाए बना पा रहे हैं आप, तो ये फलों से और भीगे हुए जो चने हैं इनसे भी पूजा करी जा सकती है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें एंड मुझे Instagram पे भी फॉलो करें। Thank you very much. Please like, share and subscribe. Thank you.